परद्या के फॉर्विजगंज प्रखंट को नया प्रमुक मिल गया है। राज्य निर्वाचनायों के निर्देश पर कड़ी सुलक्षा के बीच उपचुनाओ कराया गया। जिसमें ओम प्रकाश पासवान विजय हुए हैं और नय प्रमुक बने हैं। वहीं पूर्ख प्रखंट प्रमुक सुरेश पासवान को सिर्फ दस वोट मिले जबकि ओम प्रकाश पासवान को 35 सदस्यों का समर्थन मिला जिससे उचसाहित समर्थकों ने वक्त से पहले होली मनाई है। SDM शेल जापांडे समेथ तमाम विभागी अधिकारी और पुलिस कर्मियों की मौजिऊदगी में उपचनाव पूरा कराया गया। इस तरह से फॉर्विस गंज प्रकंट में उखा पोह की स्थिती खात्म हो गई है। इस मौके पर नव निर्वाचित प्रकंट प्रमुक ओम प्रकाश पासवान ने कहा है कि फॉर्विस गंज प्रकंट छेदर में विकास उनकी पहली प्रात्मिक्ता होगी। पिछले बार भी हम जीत कर गए तेंदर दुरभाग हम आ रहा था जो हम नहीं आ पाए यहां लेकिन इस बार हमें अपार बहुमत मिला सभी का प्यार और अशिरवाद मिला और जितने भी लोग हमको भोट दिये हैं उनका मैं और जिवन अभाली रहूंगा सदारी नहीं रहू प्रकंद में सभी जाती सभी धर्म के लोग को मंं सम मान मिले और भाई चारा बरकरारे किसी तरह कोई डलाली ना हो हुई हमारी बलोग के कृणी। को दन्रवात देना चाहते हैं और हमारे जितने भी तो यह सब और हमारे जितने भी हमारे पंचासति नहीं वह सब खुश टिसमत है सारे लोग फूश रहे हैं और जो भी रिकास होगी तरह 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 होगी और अच्छा से होगा और सबके मजबुरी सबके दिल को जाना जाएगा उसके दुख को मटा जाएगा और अच्छे ज़रूर से हम चलाएंगे हम तोनों जो संगल लिए मैं पूरा किय अब आगे आप लोगे बीच हम लोग अच्छा से काम करते दिखाएंगे जो कल हम लोगो फिरी जत्ती निगास से लोग दिखेंगा जी जी जी